Hello students, chapter number four economics globalisation and the Indian economy का नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने फोर्ड मोटर्स के बारे में पढ़ा था। अब हम कर रहे हैं foreign trade and integration of market. इसमें दो वर्ड एक साथ दिए हुए हैं, ध्यान से देखिएगा। एक है Foreign Trade यानी हम विदेशों में व्यापार कैसे कर रहे हैं। दूसरा है इंटर इंटीग्रेशन ऑफ मार्केट की एक दूसरे से मार्केट कैसे ज्वाइंट है, कैसे मिली हुई है, कैसे उनका एकीकरण हो रहा है। ठीक है, चलिए एग्जाम स्टार्ट कर रहे हैं। For a long time foreign trade has been the main channel connecting countries. बहुत टाइम पहले से ही अगर हम कह रहे हैं, एंशिएंट टाइम पीरियड में, हिस्ट्री का टाइम ही देख लेते हैं, तब से लेके अब तक Foreign Trade होता रहता है। तो हम एक दूसरे से इंटरलिंक्ड होते हैं, हमारे कल्चर एक दूसरे से मिलते हैं, हम देखते हैं, समझते हैं। जैसे सिल्क रूट से सिल्क जाता था, अदर ट्रेड्स जाते थे। अगर हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो तभी हम एक दूसरे के कल्चर को समझे हैं। हम लोगों के यहाँ जो ड्रेसअप सेंस होती थी वो दूसरे जगह पे नहीं होती थी। सब एक दूसरे को कैसे देख के देख के उन्होंने सबकी चेंज किया है। ठीक है, कल्चर आपस में बदला है। तो कहने का मतलब ये है कि बहुत लंबे टाइम से Foreign Trade जो है वो इंटीग्रेशन मार्केट रही है। सब एक दूसरे को देखकर ही चीज़ें समझ रहे हैं। जब Foreign Trade होता है तभी हम एक दूसरे के कल्चर को, एक दूसरे के खान पान को, एक दूसरे के व्यवहार को समझ पाते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट कर रहे हैं। In history you would have read about the trade routes connecting India and South Asia to market both in the east and the west and extensive trade that took place along these routes. अभी मैंने बताया ही था कि हमने हिस्ट्री में ये चीज़ें पढ़ी हैं, सिल्क रूट होते थे, किस तरह से ईस्ट से साउथ से, साउथ इंडिया का साउथ एशिया से लिंक होता था, ईस्ट का वेस्ट से लिंक होता था। और एक दूसरी जगह पे जैसे हम कहते थे कि हमारे यहाँ जो घोड़े हैं वो अरब से आ रहे हैं, ठीक है, सिल्क जो है वो <coughs> सिल्क जो है वो चाइना से आ रहा है, ठीक है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो एक, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में जाती थी और ट्रेड होता था, किसी भी फील्ड में हो सकता है वो। ठीक है, उसके बाद आ रहा है also you would remember that it was trading interest which attract various trading company such as East India Company. अब आप ये भी देख लीजिए कि ट्रेड होता था इसीलिए तो ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई थी। वो यहाँ इसलिए नहीं आए थे उस टाइम पीरियड में कि आ, हम भारत को अपना गुलाम बनाएंगे, बट स्टार्टिंग में तो वो यहाँ ट्रेड करने ही आए थे। फिर उन्हें उन्हें लगा कि अरे भाई ये तो <clears throat> सही लोग हैं, हम इन पे कंट्रोल करके पूरा ही अपना कब्जा कर सकते हैं। तो धीरे धीरे उन्होंने यहाँ पे कंट्रोल करना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, अदरवाइज स्टार्टिंग में सिर्फ उन्होंने अपना ट्रेड ही किया था। ठीक है, उसके बाद क्या कहते हैं, What then in the basic function of foreign trade foreign trade के बेसिक फ़ंक्शन क्या होते हैं? मतलब Foreign Trade जो हम कर रहे हैं, उसका मेन काम क्या है? ये क्वेश्चन आ जाता है कि basic trade of sorry basic function of foreign trade अब सबसे पहला काम क्या कर रहा है Foreign Trade ध्यान से देखिएगा। To put it simply, foreign trade create an opportunity for the producer to reach beyond the domestic market. For example, markets of their own countries. अब Foreign Trade होने से क्या होता है कि जो प्रोड्यूसर हैं, जो कि चीज़ें बना रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, नंबर वन बता रही हूँ मैं आपको ये, कि जो कि चीज़ें बना रहे हैं प्रोड्यूसर, उनके पास एक अपॉर्चुनिटी होती है कि वो अपना सामान सिर्फ भारत में ही ना बेचकर दूसरे देशों में भी बेच सके, ठीक है। अब मान लो कि हमने यहाँ बार बार मैं आपको पंजाब की फुलकारियों के एग्जांपल देती हूँ। मान लो कि पंजाब की फुलकारी सिर्फ पंजाब में ही बिके, राजस्थान में, यूपी में, हरियाणा में, बिहार में कहीं और ना जाए, तो क्या हम उन चीज़ों को समझ सकते हैं? क्या हमें पता चल सकता है कि वो क्या होती हैं, वो लोग इसे कौन लोग डालते हैं, ठीक है। तो प्रोड्यूसर के पास जो पंजाब में फुलकारी बना रहा है उसके पास कितना अच्छा अपॉर्चुनिटी है, कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि उसकी फुलकारी ना सिर्फ अपने देश के अलग अलग स्टेट्स में जाएंगी जो Foreign Trade है इसके थ्रू, बल्कि विदेशों में भी उसकी फुलकारियाँ जाएंगी, उसके बने हुए कपड़े विदेशों में भी जाएंगे, हमारे यहाँ के बने हुए मसाले विदेशों में भी जाएंगे। तो हम ये सोचते हैं कि Foreign Trade होने से प्रोड्यूसर को बहुत फ़ायदा होता है, उसे एक छोटी सी मार्केट की बजाय एक ग्लोबल लेवल की मार्केट मिल जाती है, ठीक है। सेकंड आ रहा है producer can sell their products not only in market local within the country but can also uh, compete in markets located in other countries of the world. वो मैं बता चुकी हूँ कि उसका प्रोडक्ट जो होगा वो सिर्फ यहाँ यहाँ अपना कंपटीशन नहीं करेगा, बल्कि अब उसका प्रोडक्ट का नाम पूरे वर्ल्ड लेवल पे होगा, अब उसका प्रोडक्ट पूरे वर्ल्ड में कंपटीशन करेगा अदर प्रोडक्ट्स के साथ, ठीक है। उसके बाद तीसरा वो बता रहे हैं, similarly for for the buying import of goods product, production in another country is one way of expanding the choice of goods beyond what is domestically produced. वो कह रहे हैं अब अगला काम क्या होगा कि अगर हमारा सामान बाहर जा रहा है, आ, हम अपना सामान विदेशों में भेज रहे हैं, तो विदेशों का भी तो सामान हमारे पास आ रहा है, तो हमारे पास अगली अपॉर्चुनिटी ये होती है कि हम आ, अपने सामान की बजाय दूसरे सामान भी देख सकते हैं, उसका भी कंपैरिजन कर सकते हैं, ठीक है, कि अपने प्रोडक्शन में कहाँ, डोमेस्टिक प्रोडक्शन में कहाँ कमी है या कहाँ हम उनसे सुपीरियर हैं, ठीक है। ये मैंने अब तक आपको बताया था कि बेसिक फंक्शन क्या होते हैं Foreign Trade के। तो प्रोड्यूसर को जो है वो मार्केट अच्छी मिलती है Foreign Trade से, ठीक है, डोमेस्टिक मार्केट से बाहर आ जाता है वो, कंट्री में उसकी रेपुटेशन बनती है, कंट्री में वो कम्पीट करता है, पूरे वर्ल्ड में वो कम्पीट करते हैं, ठीक है। और दूसरा ये बताया मैंने आपको कि आ, हमारे छोटे-छोटे प्रोडक्ट्स भी पूरे वर्ल्ड में कम्पीट करते हैं, उससे हमारी रेपुटेशन बढ़ती है। और इसी तरह हम ये कह सकते हैं कि अदर कंट्रीज़ में भी जो चीज़ें बनी हैं वो भी इम्पोर्ट होती हैं अपने यहाँ पे और हमारे लोग भी उन्हें खरीद सकते हैं। हम सिर्फ इतना ही नहीं है कि अपना सामान बाहर भेजा और बाहर का सामान यहाँ नहीं लाया। हमने अपना सामान बाहर भेजा, बाहर वालों के पास चॉइस हो गई कि अरे इतना सारा सामान आया, हमारे पास तो सिर्फ हमारा ही है, इसीलिए हम भी दूसरों का सामान खरीदते हैं, ठीक है। उसके बाद आ रहा है कि ग्लोबलाइजेशन, आप कह रहे हो सॉरी, Foreign Trade के एडवांटेज क्या होती है, क्या फ़ायदा होता है Foreign Trade करने से, ठीक है। अब फ़ायदा देखिए Foreign Trade का, पहला है, पहला फ़ायदा होता है प्रोड्यूसर को। प्रोड्यूसर को क्या फ़ायदा, अभी मैं बताया आपको, gets a access to multiple market, उसे इतनी मार्केट uh, मिल जाती है बहुत बड़ी प्रोड्यूसर को अपना सामान को बेचने के लिए कि अब जो वो अपना सामान सिर्फ इंडिया इंडिया में बेचता था या सिर्फ पंजाब पंजाब में बेच रहा था, अब वो पूरे इंडिया में बेचता है, यानी सारी स्टेट्स में बेचता है, और अब वो विदेशों में भी अपना सामान बेच रहा है। तो इससे क्या हो रहा है कि उसकी मार्केट जो है वो बढ़ रही है। दूसरा क्या फ़ायदा होता है प्रोडक्ट प्रोड्यूसर को, प्रोड्यूसर को होता है कि cost of production can be reduce. अब होता क्या है, मार्केट में पहले सिर्फ एक ही गाड़ी थी, उसके बाद दस अलग अलग कंपनी आ गई गाड़ी की, गाड़ी की कंपनियों में आपस में कंपटीशन हो गया। अब जो कंज्यूमर कोई सामान लेने जाता है तो वो तो वही लेगा ना जो सस्ता भी होगा और अच्छा भी होगा। तो मार्केट में क्या होता है कि प्रोड्यूसर अपने माल को लो कर देता है रेट उसका। जैसे ही प्रोड्यूसर किसी सामान का रेट लो करता है वैसे ही लोगों की भीड़ उस पर लग जाती है, ठीक है। तो अपने प्राइस को जो है वो लो कर देता है मार्केट वैल्यू को देखते हुए। उसके बाद ये तो मैंने बताया प्रोड्यूसर के फ़ायदे। अब कंज्यूमर को क्या फ़ायदा होता है Foreign Trade से? सबसे पहले वैरायटी ऑफ चॉइस। अभी अगर हम मार्केट में जाते हैं तो हमें बहुत कम चॉइस मिलती है, लेकिन अगर आप सर्दी में, सही सर्दी में तिब्बती बाज़ार वगैरह में जाते हो तो हमें वहाँ पे बहुत सारी वैरायटी मिलती है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जैसे ही एमएनसी आएँगी वैसे ही एक कस्टमर को बहुत चॉइस मिलेगी अपने कपड़ों के लिए, अपने सामान के लिए, अपने फर्नीचर के लिए, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कर रहे होंगे। सेकंड है कंपटीशन अमंग प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर्स में आपस में कंपटीशन होता है, तो जैसे ही प्रोड्यूसर में आपस में कंपटीशन होगा तो ऐसे ही प्रोड्यूसर जो है वो अपने रेट तो कम कर लेगा और अपनी क्वालिटी बढ़ा देगा। समझ आए? जैसे ही प्रोड्यूसर के पास कंपटीशन हुआ कि देखो वो भी बेच रहा है ये सामान, वो भी बेच रहा है, तो वो जो प्रोड्यूसर है वो क्या करेंगे, अपने रेट को कम कर लेंगे और अपनी क्वालिटी जो है दूसरे वालों से अच्छी देंगे, ठीक है। इससे भी कंज्यूमर को ही फ़ायदा होगा कि रेट कम मिलेगा और क्वालिटी अच्छी मिलेगी। ओके, I think आपको ये क्लियर हुआ होगा कि जो ग्लोबलाइजेशन सॉरी जो Foreign Trade है वो Foreign Trade भी है और एक इंटीग्रेशन भी रखता है सबके बीच में। ओके, नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है हम करने वाले हैं Chinese toys in India, case study करेंगे चाइनीज टॉयज़ की। Okay, thank you.